हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके? मेरा नाम है प्रमोद। तो दोस्तों आपको भी पता होगा कि Vivo V27 में ट्रायल वर्जन के तौर पे अक्टूबर में एक अपडेट देखने को मिला था, लेकिन कुछ दिनों बाद ट्रायल वर्जन से जो अपडेट था ना वो डिसअपियर हो चुका था। तो फाइनली उस अपडेट में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम देखने को मिले थे, जिसके वजह से जो अपडेट था वो डिसअपियर हो चुका है। तो उस अपडेट का stable update finally Vivo V27 में आ चुका है। तो आप भी अगर यूज करते हैं Vivo V27 तो फटाफट सिस्टम अपडेट में जाइए, चेक करिए, हो सकता है कि आपको ये अपडेट मिल गया होगा। तो दोस्तों आज इस video में इसी बारे में बात करने वाले हैं कि आपके Vivo V27 में जो स्टेबल अपडेट आया है उसकी साइज क्या है, वर्जन क्या है और क्या कुछ इस अपडेट में देखने को मिला है। हाँ दोस्तों, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों का कमेंट ये आ रहा है कि इस अपडेट को हमें अपडेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, उसके बारे में ही हम बात करेंगे। तो बने रहेगा दोस्तों video के एंड तक। video अच्छी लगे तो यार लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कि आपके Vivo V27 में क्या नया अपडेट देखने को मिला है।
तो दोस्तों इसके लिए मैं अपने
अपने फोन की सेटिंग्स में ले चल रहा हूँ और सेटिंग्स में जाने के बाद आप देख सकते हैं सिस्टम अपडेट में एक नोटिफिकेशन शो हो रहा है कि यहाँ पे एक अपडेट आया हुआ है। इस पर क्लिक करेंगे तो जो अपडेट आया है ना उसका इंटरफेस सामने आ जाएगा। और बात करें दोस्तों अपडेट की, तो जो ट्रायल वर्जन में अपडेट मिला था सेम अपडेट मिला है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले 55 था अब 56 हो चुका है। जो वर्जन है 13.09.56। और साइज की बात करें दोस्तों 315 MB के आसपास की साइज है। और मैं कहूंगा दोस्तों इस अपडेट में ना वीवो आपके सिस्टम पे काम किया है और कैमरे के साथ जो भी थोड़ा बहुत फोन में लैगिंग की इशू आ रही थी ना उसको यहाँ पे फिक्स करने की बात की गई है। बात करें दोस्तों अपडेट लॉग की, तो सबसे पहले सिस्टम में आपके फोन के सिक्योरिटी पैच को अपडेट किया गया है जो कि अक्टूबर 2023 का है। खैर आपके फोन में थोड़ा सा पीछे का सिक्योरिटी पैच का अपडेट देखने को मिल रहा है, तो बहुत ज्यादा चांस है कि आपको 8 से 10 दिनों के अंदर एक और अपडेट देखने को मिलेगा आपके Vivo V27 में। वहीं पर दोस्तों आपके फोन में जो भी थोड़ा बहुत लैगिंग की इशू देखने को मिल रही थी ना उसको यहाँ पे इंप्रूव किया गया। आप देख सकते हैं optimize system performance, stability and smoothness, और यूआई को एक तरह से और ऑप्टिमाइज कर दिया गया है। साथ में दोस्तों डिस्प्ले में जो डिस्प्ले बार में जो इशू आ रही थी, कई बार डिस्प्ले को हम डाउन करते थे ना तो डिस्प्ले का कलर यहाँ पे डिफरेंट दिखता था, उसको यहाँ पे फिक्स करने की बात दोस्तों आपको भी पता होगा कि आप जितना एक्सपेक्ट करते हैं ना Vivo V27 में उस तरह का camara अभी तक परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो हो सकता है उसको भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया हो।
और कैमरे की बात करें तो
आपके कैमरे में जो भी थोड़ा बहुत इशू आ रही थी उसको फिक्स किया गया हो। आप देख सकते हैं optimize the stability of camera function. और नेटवर्क की बात करें तो सबको पता है दोस्तों कि नेटवर्क की इशू अभी भी आपके Vivo V27 में देखने को मिल रहा है, स्पेशली 5G में, क्योंकि यहाँ पे जो 5G की नेटवर्क की कनेक्टिविटी है ना वो स्टेबल नहीं है, बहुत टाइम आता है बहुत टाइम चला जाता है, तो उसको भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया। आप देख सकते हैं optimize network adaptability and stand by. तो दोस्तों तो एक बार इसको डाउनलोड कर लेता हूं और चेक कर लेता हूं कि किसी तरह का कोई एडिशनल फीचर देखने को मिल रहा है।
तो दोस्तों जो अपडेट आया था
मेरे Vivo V27 में ऑलरेडी मेरे फोन में इंस्टॉल हो चुका है और इस पूरे प्रोसेस में 3 से 4 मिनट का टाइम लगा। आप देख सकते हैं मेरा Vivo V27 है वो लेटेस्ट वर्जन पे रन कर रहा है जिसका वर्जन 30.09.56 है। और इस अपडेट के बाद अगर सिक्योरिटी पैच की बात करें तो वो आपको मैं दिखा दूं कि इस अपडेट के बाद जो सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है वो फर्स्ट ऑफ अक्टूबर का देखने को मिलता है। हाँ दोस्तों, बात करें दोस्तों एडिशनल फीचर की, तो यहाँ पे एक अच्छा सा ऑप्शन आपको आई मैनेजर में देखने को मिल जाता है, Isolation box.
जो कि मैं कहूँगा काफ़ी अच्छा फीचर है। आपके फ़ोन में किसी ऐप के द्वारा बैकग्राउंड में ऐड आते हैं ना, तो उसको अब आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करके उस ऐड को ब्लॉक कर सकते हैं। देख सकते हैं यूटिलिटी टूल में जाना है आपको, यहाँ पे एक अलग से ऑप्शन देखने को मिलेगा Isolation box, इस पे क्लिक करेंगे तो जो भी डिटेल है आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे सिलेक्ट करके आप जो ऐप आपको बैकग्राउंड में ऐड देते हैं ना उसको आप यहाँ से ऑफ कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये अच्छा सा फीचर आपके आई मैनेजर में देखने को मिलता है। मैं कहूँगा दोस्तों ये जो फीचर है एंड्रॉइड 14 में देखने को मिलेगा, लेकिन आपके Vivo V27 में पहले ही देखने को मिल चुका है। अब बात करें दोस्तों कि क्या इस अपडेट को आपको इंस्टॉल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो मैं कहूँगा दोस्तों ऑलरेडी ये स्टेबल अपडेट है, आपके फोन में आ चुका है, तो इंस्टॉल कर सकते हैं। फिर भी कोई आपको किसी तरह का कंफ्यूजन लग रहा है इंस्टॉल करने में तो दो, दो दिन रुक जाइए, इसका डिटेल रिव्यू आ जाएगी तो जाके आप अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की video में बस इतना ही। video अच्छी लगी है तो लाइक करिए। धन्यवाद।